दोस्तों, WordPress में website बनाना बहुत ही सिंपल है। बस 10 मिनट के अंदर आप एक प्रोफेशनल website बना सकते हो जो दिखने में कुछ ऐसा होगा। चाहे आप एक business website बनाओ या फिर एक ई कॉमर्स website या फिर एफिलिएट website या एक पोर्टफोलियो या रिज्यूमे website या फिर एक सिंपल सा दिखने वाला ब्लॉग, बस 10 मिनट में आपका website बनके रेडी हो जाएगा। और बस 10 मिनट में एक प्रोफेशनल website कैसे बनाया जाता है आज आप सीख जाओगे। आज मैं एक real estate business website बनाने वाला हूँ जो दिखने में कुछ ऐसा होगा। responsive website है जो डेस्कटॉप में आपको कुछ ऐसा दिखेगा और इसका मोबाइल व्यू भी अच्छा है, आप देख सकते हो। एक website बनाने के लिए आपको डोमेन और होस्टिंग चाहिए। डोमेन क्या है, होस्टिंग क्या है, अच्छा डोमेन और होस्टिंग अफोर्डेबल प्राइस में विद डिस्काउंट कैसे बाय करें, फ्री में अपने कंप्यूटर को ही कैसे होस्टिंग बनाए, डोमेन के साथ होस्टिंग को कनेक्ट कैसे करना है, WordPress क्या है और WordPress कैसे इंस्टॉल करें, ये सभी प्रीवियस कुछ वीडियोज में डिस्कस करे गए हैं। प्लेलिस्ट का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप चेक कर लेना। प्रीवियस वीडियोस को देख के आप WordPress डैशबोर्ड तक पहुंच जाओगे और बिल्कुल बेसिक सा एक website जो आप अभी देख रहे हो, ऐसा एक website आप बना लोगे। आज हम इस बेसिक से दिखने वाले website को एक प्रोफेशनल website बनाने वाले हैं, वो भी अगले 10 मिनट के अंदर। और इसके लिए आपको कोई पैसा खर्चा नहीं करना है। आपको ना तो प्रीमियम थीम्स खरीदने पड़ेंगे और ना ही प्रीमियम प्लगइन्स चाहिए, सब कुछ फ्री है। चलिए website बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको WordPress डैशबोर्ड में अपीयरेंस के अंदर थीम सेक्शन में आना है। यहाँ पे 2023 थीम अभी एक्टिवेटेड है। आपको ऐड न्यू के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे responsive लिख के सर्च करना है। responsive theme को आपको इंस्टॉल एंड एक्टिवेट कर लेना है। responsive एक एसईओ फ्रेंडली फ्री थीम है जो एलिमेंटर जैसे कई सारे पेज बिल्डर के साथ बहुत ही अच्छे से काम करता है और आप responsive theme का यूज करके बेहतरीन website डिजाइन कर सकते हो। responsive theme एक्टिवेट होने के बाद अगर आप अपना website को चेक करोगे तो वो अभी कुछ ऐसा दिखेगा। एक सिंपल ब्लॉग हमारा बन चुका है जो दिखने में अच्छा लग रहा है। अगर आप अभी कुछ पोस्ट यहाँ पे ऐड करते हो तो पोस्ट आपको कुछ ऐसा दिखेगा। पोस्ट में अगर आप फीचर्ड इमेजेस ऐड करते हो तो वो कुछ इस टाइप से यहाँ पे शो करेगा। अगर आप एक ब्लॉग बना के ऑनलाइन अर्निंग शुरू करना चाहते हो तो आपका ब्लॉग रेडी है। ब्लॉग में कुछ भी एडिट करने के लिए आप यहाँ कस्टमाइज के बटन पे क्लिक करके एडिट कर सकते हो। जैसे कि मैं यह website का टाइटल चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे अगर मैं चाहूँ तो लोगो भी ऐड कर सकता हूँ। यहाँ आप अपने हिसाब से ब्लॉग में कुछ फीचर्स को ऐड या रिमूव कर सकते हो। और अगर आपको एक website बनाना है तो आपको अभी एक फ्री plugin इंस्टॉल करना होगा। आपको plugin सेक्शन में आना है, यहाँ ऐड न्यू के बटन पे क्लिक करना है, सर्च बार में responsive स्टार्टर टेम्पलेट लिख के सर्च करना है और ये जो plugin आप देख रहे हो इसको आपको इंस्टॉल एंड एक्टिवेट कर लेना है। plugin एक्टिवेट होने के बाद आपके WordPress डैशबोर्ड में responsive नाम का एक सेक्शन ऐड हो जाएगा। आपको responsive सेक्शन के अंदर responsive templates में आना है।
यहाँ पे आपको प्रीमेड्स बहुत सारे टेम्पलेट्स दिखेंगे जिनको आप यूज करके बस कुछ ही मिनट के अंदर एक website को एक प्रोफेशनल लुक दे सकते हो। अलग-अलग कैटेगरी के website टेम्पलेट आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, जैसे कि business website का template, blog template, e commerce website का template and one page website का टेम्पलेट। यहाँ पे फ्री एंड प्रीमियम टेम्पलेट भी अवेलेबल है। फ्री टेम्पलेट्स को यूज़ करने के लिए आपको फ्री सिलेक्ट करना है तो सिर्फ फ्री टेम्पलेट्स ही आपको शो होगा। प्रीमियम टेम्पलेट्स को यूज़ करने के लिए आपको responsive Pro plugin को परचेज करना पड़ेगा, जिसका annual and life time price screen में आपके सामने है। अभी आपको फ्री बिजनेस टेम्पलेट फाइंड करने के लिए यहाँ पे बिजनेस एंड फ्री पे चेक करना होगा, तो सभी फ्री बिजनेस टेम्पलेट्स आपके सामने आ जाएंगे। आज हम realestate का एक टेम्पलेट को यूज़ करने वाले हैं। प्रीव्यू बटन पे क्लिक करके आप टेम्पलेट को चेक कर सकते हो। टेम्पलेट इंपोर्ट करने के बाद यहाँ जितने भी इंफॉर्मेशन है, जैसे कि इमेजेस एंड टेक्स्ट, ये सभी आप अपने हिसाब से एडिट कर सकते हो। यहाँ पे जो बटन है उस पर भी आप अपने हिसाब से लिंक ऐड कर सकते हो। बटन का कलर एंड टेक्स्ट भी चेंज किया जा सकता है। agent सेक्शन में आप realestate एजेंट्स का डिटेल्स फिल कर सकते हो। यहाँ सोशल साइट्स के भी लिंक आप ऐड कर सकते हो। क्लाइंट के रिव्यूज़ का भी एक सेक्शन यहाँ आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन और भी कुछ डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी इस website में आप और भी इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हो, एक्स्ट्रा सेक्शन ऐड कर सकते हो या फिर रिमूव भी कर सकते हो। website के ब्लॉग सेक्शन को आप चेक कर सकते हो, दिखने में अच्छा है। जो भी आर्टिकल आप लिखोगे वो यहाँ ऐड होता रहेगा। टेम्पलेट को यूज़ करने के लिए आपको यह इंपोर्ट साइट के बटन पे क्लिक करना है। फिर से यह इंपोर्ट साइट के बटन पे क्लिक करना है और बस कुछ सेकंड्स के अंदर साइट इंपोर्ट होकर आपका website रेडी हो जाता है। लॉन्च साइट के बटन पे क्लिक करके आप अपने website को चेक कर सकते हो। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ इमेजेस एंड टेक्स्ट को हमें चेंज करना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ एडिट विथ एलिमेंटर पे क्लिक करना है। अभी आप अपने हिसाब से इमेजेस को कुछ इस तरीके से ऐड कर सकते हो। न्यू इमेजेस या आइकॉन को आप मीडिया में इंपोर्ट कर सकते हो और यहाँ ऐड कर सकते हो। टेक्स्ट को एडिट करना भी बहुत ही सिंपल है। यहाँ आप देख सकते हो मैं कैसे इसको कर रहा हूँ। टेक्स्ट का कलर, फॉन्ट साइज सब कुछ यहाँ पे चेंज किया जा सकता है। सभी का ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। यहाँ सोशल साइट्स के लिंक को भी आप ऐड कर सकते हो। देखिए मैं कैसे ऐड कर रहा हूँ। अभी जैसे ही कोई सोशल साइट के आइकॉन पे क्लिक करेगा तो सोशल साइट पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। क्लाइंट रिव्यू आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से। फुटर सेक्शन में इंफॉर्मेशन को भी एडिट किया जा सकता है। आप WordPress में जो भी पोस्ट लिखोगे वो यहाँ आर्टिकल सेक्शन में शो होगा और किसी पोस्ट को डिलीट करने पे वो ब्लॉग सेक्शन से रिमूव हो जाएगा। किसी भी पेज को एडिट करने के लिए आपको उस पेज में जाना है और एडिट विथ एलिमेंटर पे क्लिक करना है। जैसे कि अभी मैं कॉन्टैक्ट अस का पेज को एडिट करने वाला हूँ। या देखिए मैं टेक्स्ट के साइज और फॉन्ट को कैसे चेंज कर रहा हूँ। टेक्स्ट को आप ऊपर नीचे लेफ्ट राइट कहीं पे भी लेके जा सकते हो मार्जिन वैल्यूज को चेंज करके।
यहाँ पे एक फॉर्म बना हुआ था, तो यहाँ पे आपको किसी एक फॉर्म बिल्डर का यूज़ करके अपना एक फॉर्म बना लेना है और उसका शॉर्ट कोड यहाँ पे डाल देना है। ऐसे आप सभी पेजेस को एडिट कर सकते हो। लोगों को चेंज करने के लिए आपको ऊपर कस्टमाइज के बटन पे क्लिक करना है और साइट आइडेंटिटी में आना है। यहाँ पे आप लोगों को चेंज कर सकते हो। आप मेनूज को भी चेंज कर सकते हो, रीअरेंज कर सकते हो, एक्स्ट्रा कुछ ऐड कर सकते हो। फुटर क्रेडिट को आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। फुटर में सोशल साइट के लिंक्स भी ऐड कर सकते हो। टेम्पलेट्स को कैसे इंपोर्ट करना है और कैसे एडिट करना है आपने सीख लिया। अब आप अपने पसंद के हिसाब से website बना सकते हो। Thank you for watching this video.